वेलकम तो नवक्लासीज, आज हम डिस्कस करेंगे Sbip और प्रिलिम्स का सेकंड शिफ्ट का जो एक्जाम हुआ था उसमें नंबर सिरीज, ठीक है, फर्स्ट शिफ्ट वला हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, अब हम नंबर सिरीज डिस्कस कर रहे हैं, यहीं नंबर सिरीज द बिल्कुल, कुट फर्स्ट में भी और सेकंड शिफ्ट में भी, सेकंड शिफ्ट में थोड़ा सा मॉड़ेट टू डिफिकल्ट वाला था, सबसे पहले अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए नव क्लासिस ताकि आपको next lectures भी मिलते रहें और आपको ऐसे ही different competitive exams को crack करने के tricks मिलती रहें ठीक है तो question अगर पूछता है कि first question है 12, 7, 8, 13, 27 और फिर हमें एक और find out करना है ठीक है तो इसको अगर हम देखे तो यह पहले थोड़ा decrease होके फिर increase हो रहा है तो इसका मतलब कि यह वैसा ही है जैसे question आया था morning वाले first shift में जैसे कि 12 को multiply करेंगे अगर देखो 0.5 से point वाली series है यह भी और अगर plus करेंगे 1 12 into 2. 12 into 0.56 plus 1, 7 आ गया हमें यह पता चल गया अब second में 7 को 1 से multiply करेंगे plus 1 करेंगे तो 8 आ गया easy था यह 8 को अब देखो 0.5 बढ़ रहा है यह आपर 1.5 से multiply करेंगे plus 1 करेंगे तो 8 plus 4 हो गया 12 plus 1 13 आगे solve करते हैं यह अब किस से होगा 1.5 प्लस 0.5 यह हो गया 26 plus 1 27 इसका मतलब हमाई सीरीज बिलकुल सही है और सही आंसर आएगा अब 27 into 2.5 plus 1 ठीक है तो 54 plus half of 27 13.5 67.5 plus 1 68.5 आंसर है हमारा correct ठीक है अब question number 2 पे आजाते हैं यह है 6, 7, 16, 51 फिर question mark है यह देखो लास्ट में डिजिट्स एकदम बढ़ गया 1044 हो गया means यह multiplication वाला question है तो इसको हम देखें तो 7 कैसे आया होगा 6 multiplied by 1 plus 1 7 आया अब 16 कैसे आएगा 7 multiplied by 2 plus 2 कितना होता है 14 plus 2 16 अब 16 multiplied by क्या होगा 1, 2, 3 3 plus 3 51 और answer क्या होना चाहिए 51 multiplied by 4 plus 4 208 ठीक है तो correct answer होगया हमारा 208 इसको further check करने के लिए solve करना चाहते हो तो कर सकते हो जैसे कि 208 multiplied by 5 कितना होता है 104 1040 ठीक है plus 5 ये by mistake लिखा गया था 1045 ठीक है तो हमारा correct answer है 208 next question है 4717 4186 इसको इसे solve करेंगे देखो इसमें हम gap check out कर लेते हैं जब भी हमें सीरिज को थोड़ा बुट समझ में नहीं आ रहा तो हम इन दोनों का gap check कर लेते हैं 3 10 41-17 24 45 ठीक है अभी भी सीरिज समझ में आ रही है क्या नहीं आ रही है तो इसको further pyramid को solve करेंगे 7 14 और अब 21 अब सीरिज समझ में आ रही है 7 plus 7 14 14 plus 7 21 अब 21 plus 7 28 ठीक है यह देखो 28 plus 45 plus 86 अगर हम करें तो हमारा answer आजएगा 159 आँसर 159 answer आगया हमारा अब हम solve करते हैं next series 16 25 50 99 180 इनका difference ले लेते हैं इसका difference है 9 25 49 81 यहाँ पर भी वोई series समझ में आ रही है कि 9 है 3 का स्क्वाइर 5 का स्क्वाइर 7 का स्क्वाइर 9 का स्क्वाइर ठीक है तो अब next वाला किसका होगा 22 add हो रहे 11 का स्क्वाइर 11 का स्क्वाइर कितना होता है 121 इसमें क्या होगा add 121 plus 180 तो हमारा आंसर आजाएगा 301 301 आंसर आगया हमारा पॉफेक्टली इजी अब देखें Q5 चेक कर लेते हैं This is the last question 72, 79, 65, 93, 37 QM ठीक है तो इसको कैसे solve करेंगे हम फिर से डिफ्रेंस देख लेते हैं इनका डिफ्रेंस है 7 यह add हो रहा है फिर less हो रहा है ठीक है तो यहाँ प्लस 7 का डिफ्रेंस है फिर माइनस 14 का डिफ्रेंस है यहाँ पर प्लस 28 का डिफ्रेंस है फिर 93 माइनस 37 56 वो भी negative अब next क्या होना चाहिए यह देखो 7 7 प्लस 7 14 14 का डबल 28 28 का डबल 56 56 का डबल कितना होता है 112 112 37 क्या होगा यह माइनस हो रहा था यह क्या होगा फिर अब add होगा तो हमारा आंसर आया 149 आंसर आ गया simple था अब हमने shift 2nd के भी number series को solve कर लिया first के हमने पहले कर ली थी number series अगर आपको देखनी है तो आप देख सकते हैं और number classes देखते रहें अगर आपको कोई question पुछना है तो आप पूछ सकते हैं और subscribe करें similar tricks के लिए मैं already आपको math tricks सिखा चुकी हूँ और अब next आप सिखेंगे reasoning कि किसी भी alphabet series को कैसे solve करते हैं उसकी trick क्या है कैसे easily solve कर सकते हैं और सही answer आएगा every time तो number classes देखते रहें like करें, subscribe जरूर कीजेगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो शेयर करें मेरी वीडियोस अपने फ्रेंड्स के साथ WhatsApp, Facebook, etc. पर Thank you